Hello friends, welcome back to my channel. आज हम Padded Blouse Cutting और stitching करेंगे। आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले हम बैक साइड की कटिंग करेंगे। ये ब्लाउज हम बैक साइड बोट नेक और front side princess princess cut पे बना रहे। सबसे पहले क्या करेंगे, हम सीधा कर लेंगे, कपड़े को सीधा कर लेंगे। और कपड़े को मैंने एक ही फोल्ड किया है। अभी यहाँ पे ये बैक बना रहे, ये हमारा बैक ओपन है तो बैक में हुक हुक और आई पट्टी के लिए हाफ इंच की मार्जिन दे रहे। यहाँ पे हमारा हुक, हुक और आई पट्टी बनेगी। इसके बाद लेंथ लेंगे। लेंथ आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और उसमें एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो मेरा लंबाई ये है चौदह इंच, मैं यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ। पंद्रह इंच पे मैं यहाँ पे एक लाइन खींच रही हूँ। इसके बाद शोल्डर लेंगे। ये हमारा बोट नेक पे है, इसलिए शोल्डर हमारा ज़्यादा रहेगा। तो यहाँ पे शोल्डर के लिए हम साढ़े सात इंच पर निशान लगाएंगे। अगर आप नॉर्मल princess cut बना रहे तो साढ़े पाँच इंच पे निशान लगाएंगे। हम यहाँ पे बोट एक बोट नेक बना रहे तो इसीलिए हम साढ़े सात इंच पे निशान लगा रहे। और इसके बाद आर्म होल का निशान हम सात इंच पे लगा रहे। ये हम thirty size, thirty six size के बना रहे, इसीलिए शोल्डर हम रख रहे साढ़े सात इंच और आर्म होल रख रहे हैं सात इंच। और यहाँ पे चेस्ट का मेजरमेंट आप लगा देंगे। और यहाँ पे एक इंच पे एक लाइन खींचेंगे। यहाँ पे हमारा आर्म होल का गोल शेप होता है। यहाँ से ऐसे हम हाफ इंच डाउन कर देंगे, हमारा झोल नहीं आएगा, इसलिए हम यहाँ पे हाफ इंच डाउन कर देंगे। ये हमारा थर्टी सिक्स साइज का है। थर्टी सिक्स का एक चौथा हिस्सा नाइन प्लस टू इंच, ये हमारी चौड़ाई। और यहाँ पे point seven five, point seven five हम डाउन करेंगे, कंधा ना गिरे, इसलिए यहाँ पे पॉइंट सेवन फाइव डाउन करेंगे। और नेक विड्थ हम यहाँ पे थ्री पॉइंट सेवन फाइव लेंगे, चार इंच से थोड़ा सा कम, तो यहाँ पे थ्री पॉइंट सेवन फाइव पे निशान लगाएंगे। और ये जो हमारा नीचे का जो मार्जिन है, हम ऊपर जितना रखे हैं हाफ इंच कम कर देंगे। ऊपर हम रखे हैं ग्यारह इंच और यहाँ पे नीचे हम साढ़े दस इंच हाफ इंच कम करके बाकी का मेजरमेंट ले लेंगे। उसी में सारा मेजरमेंट हो जाएगा। तो अभी ये जो टक्स के लिए हम पाँच इंच पे निशान लगा रहे और ऊपर को चार इंच पे निशान लगा रहे और दोनों साइड हाफ हाफ इंच पे निशान लगा के ऐसे हम निशान टक्स का निशान लगा देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे बोट नेक का शेप देंगे। तो यहाँ पे लंबाई रखेंगे चार इंच और यहाँ पे चौड़ाई वही ऊपर जितना रखे थ्री पॉइंट सेवन फाइव उतना ही रखेंगे और यहाँ पे बोट नेक का शेप दे देंगे।
ये आप डेढ़ इंच के मार्जिन के हिसाब से आप रख सकते हैं। यहाँ से जो मार्जिन है तो डेढ़ इंच का आप यहाँ से देखिए, डेढ़ इंच का आपका शेप दे के आप यहाँ पे मार्जिन रख सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे देखिए ऊपर से ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ पे वही थ्री पॉइंट सेवन फाइव पे निशान लगा के ये एक लाइन खींच लेंगे। यहाँ से जैसे चौड़ाई में भी लाइन खींच लेंगे। और इसके बाद आप यहाँ पे डिजाइन किस तरह से बनाएंगे, इसका मिडिल में एक निशान लगाएंगे और इसके बाद आप देखिए दोनों तरीके से आप डिजाइन बना सकते हैं। यहाँ से नीचे एक इंच पे निशान लगाएंगे और एक यहाँ से लाइन खींचेंगे और इस तरह से आप शेप दे सकते हैं। इस तरह से शेप दे सकते हैं और ऊपर से भी दे सकते हैं। आप किसी भी तरह से इसका डिजाइन बना सकते हैं। मैं ये इसका ऊपर से ऐसे शेप दे के इस तरह से डिजाइन बना रही हूँ। अगर आप इसकी डिजाइन देखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप देख लीजिए। और इसके बाद देखिए इसका हम कटिंग कर लेंगे। ये बैक साइड हमारी रेडी है और इसको रख के हम फ्रंट साइड की कटिंग करेंगे। देखिए इसके बाद हम फ्रंट साइड की कटिंग करेंगे। फ्रंट साइड हम प्रिंसेस कट पे बना रहे और ये हम पैडेड वाला बना रहे, इसीलिए हमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। फ्रंट साइड पे हमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। और इसके बाद इसको जो हमारा बैक साइड कटिंग रखे हैं इसको हम सेम एज it is हम कटिंग हम इसमें ड्रॉ कर देंगे। ये थोड़ा सा जो हमने हाफ इंच का ज़्यादा लिया था इसको थोड़ा बाहर को रख के हम इसका जैसे है वैसे ही ड्रॉ कर देंगे। इसके बाद हम देखिए यहाँ से ये हमारा डेढ़ इंच एक्स्ट्रा है और इसके बाद हम फिर से आर्म होल का शेप देंगे। देखिए यहाँ पे हमें सात इंच का निशान लगाएंगे और यहाँ से हमें थोड़ा सा बस लाइन खींच लेंगे। देखिए यहाँ से बराबर है हमारा सात इंच, तो यहाँ से हम लाइन खींच लेंगे। देखिए ये हमारा डाउन किया था इसलिए इसमें कोई मतलब नहीं है। तो इसी अभी यहाँ पे पॉइंट सेवन फाइव हमें डाउन करना है, जैसे हमने बैक साइड में किया था वैसे ही। और यहाँ पे नेक विड्थ थ्री पॉइंट सेवन फाइव रखना है और इसका ऐसे निशान लगा देंगे। और ये अंदर की साइड हमें पॉइंट सेवन फाइव पे निशान लगानी है और ऐसे तिरछे में एक लाइन खींचना है। ये हमारा फ्रंट साइड का हमारा आर्म होल का शेप बना रहे और यहाँ से एक इंच का निशान लगाएंगे और ऐसे शेप दे देंगे।
ये हमारा फ्रंट साइड का आर्म होल बन गया है। अभी इसके बाद नेक की जो लंबाई है आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच पे लिया है और चौड़ाई मैंने तीन इंच रखा है। और यहाँ से मैं पान शेप का देखिए इस तरह से मैंने शेप दे देना है। यहाँ पे मैं पान शेप का, क्योंकि हमारा ये फ्रंट बैक ओपन है तो ये ये डिज़ाइन यहाँ पे अच्छा लगेगा। इसके बाद हम ये जो हमारा टक्स का पॉइंट है princess cut में दस इंच पे हम लगा लगाएंगे, क्योंकि हम ये पैडेड ब्लाउज है तो इसलिए दस इंच पे लगा रहे हैं। और इधर से हमारा जो टक्स पॉइंट है चार इंच पे लगेगा। इधर से हमारे जो टक्स पॉइंट है वो चार इंच पे लगेगा। तो ये निशान बन नीचे से हमें थ्री पॉइंट सिक्स पे एक निशान लगानी है। ये हमारा थर्टी सिक्स का साइज है तो इसलिए थ्री पॉइंट सिक्स का निशान लगा के एक सीधा लाइन खींच लिया। जैसे यह हमारा पैडेड ब्लाउज है, इसमें ज़्यादा पॉप की ज़रूरत नहीं है, इसलिए हमें यहाँ पे टू इंच पे निशान लगा रहे हैं और ऊपर को भी टू इंच पे निशान लगा रहे हैं। और ये इसको हम ऐसे शेप दे देंगे प्रिंसेस कट की शेप। ये देखिए, ये हमने प्रिंसेस कट की शेप दे दिया और यहाँ से भी हमें शेप दे देंगे। देखिए इस तरह से शेप दे देंगे। अभी यहाँ पे हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया था थोड़ा एडजस्ट के लिए, इसलिए हमें क्या करेंगे, यहाँ से थोड़ा तिरछा में यहाँ पे एक इंच जैसा एडजस्ट हो जाएगा। डेढ़ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है, यहाँ से एडजस्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ से हम निशान लगा देंगे। और बाकी का देखिए यहाँ पे जैसे हमने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है जो पॉप के लिए, तो इसीलिए ऊपर भी यहाँ पे कटिंग हो जाएगा। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा है एक इंच और इधर से हमने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है, इसीलिए हम वो कटिंग हो जाएगा, तो यहाँ पे दो इंच हम बढ़ा लेंगे, नहीं तो ब्लाउज हमारा छोटा पड़ जाएगा। तो यहाँ पे दो इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है। तो चलिए अब हमारी ये अभी कंप्लीट है, इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। ये कटिंग होने के बाद हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। देखिए ये को मैंने चार फोल्ड किया है, हमारी जो बाजू की लंबाई है ये, और यहाँ पे चौड़ाई हम कितना रखेंगे, देखिए इसको हम बाद में कटिंग कर लेंगे, इसलिए यहाँ से यहाँ तक जितना है हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना है ब्लाउज की चौड़ाई, सॉरी बाजू की चौड़ाई। तो यहाँ पे देखिए जितना है हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना है।
और लंबाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैं यहाँ पे लंबाई साढ़े छः इंच लिया हूँ, एक इंच जाएगा सिलाई मार्जिन और साढ़े पाँच रह जाएगा हमारा तैयार लंबाई। तो यहाँ पे निशान लगाई साढ़े छः इंच पे और ऊपर से मैं तीन इंच पे निशान लगा रही हूँ, यहाँ पे शेप हमारी बनेगी। और ऊपर से ढाई इंच पे एक निशान लगाई नीचे को, यहाँ पे हमारा एक लाइन खींचेंगे और यहाँ से हमें शेप देंगे। और यहाँ से देखिए आठ इंच पे हमें ये आर्म होल का शेप देना है और इस तरह से शेप ला के हमें हाफ इंच डाउन करके इस तरह से हमें बाजू का शेप दे देंगे। और मोहरी यहाँ पे साढ़े पाँच इंच है और हाँ हमें डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन के लिए लेना है। और हाफ इंच का देखिए आर्म होल का शेप हमने दे दिया है। तो इस तरह से करने के बाद हम स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे और ये फ्रंट साइड आर्म होल की भी कटिंग कर लेंगे। इसके बाद हम ब्लाउज को मेन कपड़े के ऊपर रख के ब्लाउज का तो इसका हाफ इंच मार्जिन देके बाकी सारे पार्ट को हम कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने सेट कर लिया है। अभी इसके बाद हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। पहले क्या करते थे हम ब्लाउज में अस्तर और ब्लाउज का मेन कपड़ा मिला के उसको पहले जॉइंट करते फिर सिलाई करते। यहाँ पे क्या करेंगे हम सिर्फ पहले क्या करेंगे अस्तर कपड़ा को ही पहले हम सिलाई करेंगे। देखिए ये जो है अस्तर कपड़ा हमारा और इसके साथ ये पार्ट को हम अटैच करेंगे, सिलाई करेंगे। इसको हम मेन कपड़े के साथ जॉइंट नहीं करेंगे। देखिए इसको किस तरह से मैं सिलाई कर रही हूँ आप देख लीजिए। और इसका ध्यान दीजिए जब पैडेड ब्लाउज बना रहे हैं तो अस्तर का कपड़ा थोड़ा अच्छा होना चाहिए, क्योंकि नहीं तो हमारा उस अस्तर कपड़ा अगर पतला रहेगा तो पॉप दिखाई देगा, तो इसीलिए थोड़ा अच्छा कपड़ा होना चाहिए। देखिए इस तरह से हम दूसरे साइड भी लगा देंगे। इसको हम ज़्यादा खींचेंगे नहीं, आराम से इसको स्टिच कर देंगे। देखिए दोनों साइड मैंने जॉइंट कर देगा, जॉइंट कर दिया है। और ब्लाउज का जो मेन कपड़ा है उसको भी उसी तरह से हम जॉइंट कर देंगे। दोनों साइड हम जॉइंट कर देंगे, इधर साइड और एक इधर साइड। देखिए मैंने जॉइंट कर लिया है। अभी क्या करेंगे, ये इसका उल्टा साइड में इसे रख देंगे। उल्टा साइड रखने के बाद हम इसका जो बस्ट पॉइंट है उसी का निशान लगाएंगे। थर्टी सिक्स साइज का ये उसका बस्ट पॉइंट है टेन इंच, तो टेन इंच पे निशान लगाएंगे और उधर से भी टेन इंच पे निशान लगा देंगे। यहीं पे हमारी जो पैड है इसी में सेट होगा। तो आप पैड को दोनों तरीके से लगा सकते हैं। पहले आप हाथ से स्टिच कर सकते हैं, फिर बाद में इसको देखिए, दो इसको पलटा के मैंने यहाँ पे निशान लगाया, दोनों साइड मैंने बीच में निशान लगाया। देखिए आप इसको ऐसे उल्टा करेंगे और इस, इस तरह से रखेंगे। पहले सुई धागा जहाँ पे हमने 10 इंच पे निशान लगाया वहीं पे रखेंगे और इसका एक सुई धागा से देखिए इस तरह से सुई धागा लेंगे और हम इस इसको हम पहले उस पर आप अगर नया सिलाई सीख रहे हो तो इसकी ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत है नहीं तो आप डायरेक्ट पे भी इसको सिलाई कर सकते हैं। जहाँ पे 10 इंच का निशान लगा रहा था, मैंने लगाई थी, उसी पे इसकी सिलाई करनी है। देखिए इस तरह से सिलाई करने के बाद इसको मैं कटिंग कर दूंगी, इसको सिलाई करेंगे। तो और ध्यान रखें, ये जो प्रिंसेस कट का जो लाइन मैंने सिलाई किया है उसी सिलाई के ऊपर ये सिलाई आना चाहिए, बाहर नहीं आना चाहिए। अगर बाहर आएगी तो पूरा सिलाई आपकी, आपका फिनिशिंग अच्छा नहीं आएगा। तो इसीलिए ये जो पफ है, देखिए ये जो पफ का सिलाई है, हमारा जो प्रिंसेस कट का सिलाई हुआ था जो अस्तर कपड़ा पे, उसी कपड़े के ऊपर ये सिलाई आना चाहिए एकदम सीधा। फिर इसके बाद इसको हम पलट देंगे। देखिए इस तरह से, इस तरह से जिस तरह से ये वाला लगाए आप चाहे तो ये जो सीधा साइड है आप भी लगा सकते हैं। सीधा साइड में आप रख के इस तरह से लाइन करके सिलाई कर सकते हैं। देखिए दोनों साइड मैंने पफ लगा दिया है। इस तरह से आप सीधा साइड में भी लगा सकते हैं। पफ लगाने के बाद ये हमारा ब्लाउज का सीधा साइड है। सीधा साइड में ये उल्टा साइड, ये गला हम करेंगे, इसलिए इसको अच्छे से बिठा देंगे, सेट कर देंगे और इसमें पिन हम लगा देंगे। गला, गले, गला बनाने के लिए इसमें देखिए मैंने पिन लगा दिया है। अभी गले की चारों तरफ हमें सिलाई करनी है। 2 पॉइंट की मार्जिन रख के हमें इसकी सिलाई करनी है। देखिए मैं किस तरह से सिलाई कर रही हूँ। इस त-, इसको सिलाई करने के बाद पिन हम सब हटा लेंगे और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कटिंग कर लेंगे।
थोड़ा थोड़ा हम कट लगा देंगे ताकि हमारा अच्छे से गला पलट जाए और इसका डिज़ाइन साफ दिखाई दे। तो इसके बाद हम ये जो अस्तर का कपड़ा है इसी के ऊपर एक सिलाई लगाएंगे ताकि हमारा अच्छे से गला साफ तरह से पलट जाए और अच्छा सफाई से हमारा गला दिखे। तो इस तरह से हमें इसकी सिलाई करनी है। ये अच्छा फिनिशिंग आएगा इसलिए हम यहाँ पे सिलाई करते हैं एक सिलाई। इसके बाद ये गले के ऊपर हमें और एक सिलाई करनी है। मेन कपड़े के ऊपर हमें सिलाई करनी है। देखिए हमारा गला एकदम फिनिशिंग से बन गया है। अभी क्या करेंगे, ये जो सेंटर है इसमें एक सिलाई रख देंगे, एक कच्ची सिलाई रख देंगे, बाद में इसको खोल देंगे। तो इसको रखने के बाद हम देखिए अब क्या करेंगे, ऐसे चारों तरफ से इसको अच्छे से यहाँ से हम देखिए यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे। बाकी का जो कपड़ा है, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है, हम कटिंग कर लेंगे। थोड़ा सा हल्का सा खींच के हमें इसकी सिलाई करनी है। कपड़े को थोड़ा सा हमें खींचना है, नीचे का भी और ऊपर का भी, कहीं ना झोल ना हमारा आ जाए। इस तरह से हमें चारों तरफ सिलाई करनी है। देखिए मैं किस तरह से हल्का हल्का से खींच के इसकी सिलाई कर रही हूँ। इसको हमें अस्तर कपड़ा और मेन कपड़ा को हम इसको जॉइंट कर रहे हैं। इसको अच्छे से अगर नहीं करेंगे तो हमारा ब्लाउज में झोल दिखेगा। देखिए इस तरह से मैंने सिलाई कर दिए हैं और दूसरी तरफ भी सेम हमें इसी प्रोसेस से सिलाई करनी है। देख फिर इस इसका जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हमने कटिंग कर लिए। देखिए हमारा ये फ्रंट साइड बिल्कुल तैयार है।